सब्सक्राइब करें दी क्रिकेट चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि क्रिकेट से जुड़ी हर ख़बर पहुँचे आपके पास सबसे पहले हेलो फ्रेंट्स डिसायर क्रिकेट में आप सभी का स्वागत है भारत और उस्ट्रेलिया के बीच पहले टी-20 मैच में भारत ये टीम के प्लेइंग लेवन में ये जुवेंद्र चहल नहीं थे शामिल फिर उन्होंने इस मुकाबले में गेंद बाजी कैसे की जिहां क्रिकेट फैंस उस वक्त चौक गए जब भारत की तरब से आठवे ओवर में ये जुवेंद्र चहल गेंद बाजी करने आ गए आज चारे इसलिए हुआ क्योंकि चहल आज प्लेइंग लेवन में शामिल ही नहीं थे और अगर वो सब्स्टिटूट फिल्डर के तौर भी आये होते तो वो सिर्फ फिल्डिंग कर सकते थे तो आखिर उन्होंने गेंद बाजी कैसे कर ली अब इस पर क्या कहता है ICC का नियम हम इस वीडियो में आपको बताएंगे दरसल भारतिय पारी के दौरान रविंद जडेजा के सिर में चोट लग गई थी और उनके हैंस्टिंग में भी खिचाव आ गया था लेकिन किसी खिलाडी के सिर्फ हैंस्टिंग खिच जाने पर उसे सिर्फ सब्स्टिटूट फिल्डर मिल सकता है परन्तु ICC के नियम के अनुसार अगर बल्ले बाज के सिर में चोट लग जाए और वो दोबारा मैदान पर ना उतर पाए तो उस खिलाडी की जगा कंकसन सब्स्टिटूट को लाया जा सकता है और वो सब्स्टिटूट बल्ले बाज की जगा बल्ले बाजी और गेंद बाज की जगा गेंद बाजी भी कर सकता है और चुकि रविंद जडेजा गेंद बाजी भी करते हैं इसलिए चेहल टीम में शामिल हो गए और अपने पहले ही योवर में इंफॉर्म बल्लेपाज एरन फिंच को आउट भी कर दिया हलांकि आस्ट्रेलिया के कोच ने इस नियम पर नाराज की जाहिर की अब आप भी इस नियम पर अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखें और हाँ डी क्रिकेट को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद